नवस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार के दस प्रमुक बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं तो खबरों की और रुक करने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर BPSC ने निकाली CDPO के पदो पर वेकेंसी यहां जाने पूरी जान करें नितीज सरकार का बड़ा फैसला अब साइकिल पोसाग के लिए एटेंडेंस की सर्थ खत्र बिहार में 10 चड़नों में होगा पंचाया चुनाव EVM से होगी वोटिंग नितीज केबिनेट की बैठक में हुआ फैसला बिहार के IAS, IPS और सरकारी अपसरों का विदेश जाना हुआ मुस्किल परसनल काम से जाने के लिए भी सरकार ने बनाया कडा नियम बिहार बोट को हाई कोट ने दिया जटका एस्टेट के 106 चात्रों की परिक्षा लेनी हो करभंगा में खुलेगर राज का दुसरा खादी मौल उदोग मंत्री साहनवाज हुसेन ने की घोसना दीन महने में 11 आइटी आई का होगा निर्मान दो साल में नहीं पुरा हो सका काम नए क्रिसी कानून के खिलाब माले का प्रदर्शन विधानसभा के बाहर विधायकों ने की नारेवाज बिहार में बिना सर्वे के जमीन का मालिकाना हक जानने के लिए कमीटी का गठन विधानसभा में निती सरकार का एलान आट दिलो के सदर अस्पतालों में सीटी इसकेन की सुरुवात वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मैद्धम से स्वास्त मंत्री मंगल पांडे ने किया सुभारम अब खबरे विस्तार से बिहार में सरकारी नौकरी की तैयारी और इंतिजार कर रहे युवाओ के लिए अच्छी खबर है बिप्यस्सी ने सीडीपियो के 55 पदो पर बहाली निकाली है इसके लिए आयोग ने अधिसूचना जारी कर दिये है इन पदो पर अपलाई करने के इच्छुक कैंडिडेट 5 मार्च से अपलाई कर सकते हैं वही आवेदन की अंतिम्ति थी 1 अप्रेल रखी गई है सीडीपियो के पदो पर बहाली के लिए समाज कल्यान विभाग के तरफ से मंजूरी मिलने के बाद बिपयसी ने विग्यापन जारी कर दिया है सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए निती सरकार ने बड़ा फैसला किया है सरकार ने सक्षनिक सत्र 2020-21 में इसकूल के अंदर नामांकित सभी बच्चों को साइकिल, पोसाक और छात्रविती योजना की रासी देने का फैसला किया है इन योजनाओं के लिए पहले 75 फिजदी अटेंडेंस की अनिवारजिता थी जिसे खत्म कर दिया गया है सरकार ने तै किया है अब अटेंडेंस की बाय दिता के बगैर बच्चों को सरकारी योजनाओं का लाब दिया जाएगा राज सरकार ने यहां फैसला केवल एक साल के लिए लागू किया है इस साल कुरोना के कारण स्कूल नहीं खुल पाए लिहाजा बच्चों की उपस्तिती भी स्कूलों में नहीं हो पाई इसके बावजूद राज सरकार ने साइकिल योजना पुसाक, योजना और छात्रिवित्ती की रासी देने का फैसला किया है मंगलवार को हुवी राज केमिनेट की बैठक में इस फैसले पर मुहर लगा दी गई है अब बच्चों के बैंक खाते में सीधे इसकी रासी ट्रांसफर कर दी जाएगी बिहार सरकार ने सुबे में पंचाय चुनाव कराने की मंजूरी दे दी है दस चुनाव में पंचाय चुनाव कराये जाएंगे पंचाय चुनाव इवियम की जरिये ही होंगे नितीश केमिनेट की मंगलवार साम हुई बैठक में ये फैसलार लिया गया है दरसल चुनाव आयोग की मंजूरी नहीं मिलने के कारण बिहार में पंचाज चुनाव का मामला लटका पड़ा था बिहार सरकार EVM के सहारे वोटिंग करना चाह रही थी लेकिन EVM के प्रयोग के लिए चुनाव आयोग की मंजूरी जरूरी थी चुनाव आयोग ने बिहार के पंचाज चुनाव में EVM के प्रयोग की मंजूरी नहीं दी थी इसके खिलाब राज सरकार कोट गई थी मंगलवार की साम हुवी केबिनेट की बैठक में EVM के जरिये ही पंचाज चुनाव कराने का फैसला लिया गया सरकाया पंचायच चुनाव के लिए 90,000 EVM खरीदेगी राज केमिनेट ने पंचायच चुनाव के लिए 122 करोड रुपे खर्च करने की मंजूरी दे दी है सुबे में 10 चरण में पंचायच चुनाव होगा इसमें वार्ड सदस, पंच, सरपंच, मुख्या, पंचायच समीति सदस और जिला परिशत सदसों को चुना जाएगा बिहार के IS, IPS या किसी भी सरकारी अपसर के लिए विदेश जाना थोड़ा मुश्किल हो गया है अगर कोई भी अधिकारी अपने पर्सनल काम से भी विदेश यात्रा पर जाना चाहता है तो उसे बिहार सरकार को नीजी जानकारिया भी साजा करनी पड़ेंगी हाला कि ये नियम पहले से भी है लेकिन इसे और भी ज़्यादा सक्त कर दिया गया है इस संबन में बिहार सरकार ने सभी अपर मुख्य सचीव, प्रधान सचीव, सचीव कमिशनर और डियम को पत्र लिखा है बिहार सामायन प्रसासन विभाग की ओर से साजा की गई जानकारी के मताबिक राज के सरकारी सेवकों को परसनल काम से भी विदेश जाने के लिए धेर सारी जरूरी और परसनल जानकारिया भी सरकार के साथ साजा करनी होंगी हालाकि ये नियम पहले से हैं कि सरकारी अपसरों को विदेश जाने से पहले सक्चम प्राधिकार की अनुमेती लेनी होती है लेकिन इसे और भी ज़्यादा सक्त कर दिया गया है बिहार विद्दाले समीती ने जिन 106 चात्रों के STET परिक्षा देने पर रोक लगा दी थी उनकी परिक्षा अब दिन महने में बिहार बोड को लेनी होगी कोट में बिहार बोड को 106 चात्रों से जुड़े मामलों में जटका लगा है हाई कोट ने पिछले साल 28 जनवरी को हुई STET परिक्षा में कदाचार और विवस्था को लेकर हंगामा करने वाले 106 चात्रों को बड़ी राहत दी है कोट ने बिहार बिद्दाले परिक्षा समीती को कहा है कि इन सभी चात्रों की परिक्षा तीन महिने के अंदर आयोजित की जाए नयमूर्थी आसुतोस कुमार की इकल पिट ने याचिका पर सुनवाई करते हुए यहाँ फैसला दिया है बिहार में जल्दी दुसरा खादी मौल खुलेगा सुमबार को गांधी मैदान इस्तित खादी मौल का जायजा लेने पहुँचे उदोग मंत्रे साहनवाज हुसेन ने गोशना करते हुए कहा कि दरभंगा में बिहार का दुसरा खादी मौल बनाया जाएगा इसके साथ ही उन्होंने कहा कि खादी उदोग से जुड़े बुनकर किसान और सिल्पकारों के उत्थान के लिए बिहार के विभिन जीलों में खादी बोड की जमीन पर खादी मौल बनाया जाएगा इसकी सुरुवात दरभंगा से की जाएगी बिहार का दुसरा खादी मौल दरभंगा में बनाया जाएगा जिससे रोजगार को स्रिजन होगा और इसके साथ ही मेक इन इंडिया प्रोडक्ट की पहुँच भी लोगों तक बढ़ेगी पटना इस्तित खादी मौल पहुँचे उधोग मंतरी ने लोगों से अनुरोद किया कि जादा से जादा खादी के कपड़ों का इस्तिमाल करे और खादी मौल से खरीदारी करे इससे हमारे राज के उधोग से जुड़े बुनकर किसान वर सिल्फकारों का उत्थान होगा और आगे उन्हें बेहतर करनी की प्रेड़ना मिलेगी मंतरी असोक चौधरी ने कहा कि कहीं भूमी की अनुपलब धता तो कहीं किसी अन्य वज़ा से काम सुरू नहीं हो पाया है लेकिन अब सारी बाधायें दुर कर ली गई है और जल्दी निर्मान का कार भी पुरा कर लिया जाएगा केंदर सरकार की तरप से लागू किये गए तीन क्रिसी कानुनों के खिलाप भागपा माले के विधायकों ने विधानसभा के बाहर प्रदर्सन किया सदन की कारवाही सुरू होने के पहले भागपा माले के विधायक के हाथों में प्ले कार्ड लेकर क्रिसी कानूनों का विरोध करते नजर आये भागपा माले के विधायकों का कहना है कि किसानों की देश में लगातार अंदेखी कीज आ रही है नए क्रिसी कानूनों से किसानों को सहुलियत की बजाय मुश्किले होंगी सरकार को जल्द से जल्द क्रिसी कानूनों को वापस लिया जाना चाहिए बिहार में भुमी सुधार आयोग की रिपोर्ट लागू करने की मांग करते हुए भागपा माले की विधायकों नितीज सरकार को भी घेरा है भागपा माले की विधायकों का आरोप है के ग्रामिन योजनाओं में कमिशन खोरी व्याप्त है और नितीज सरकार को इस पर जवाब देना चाहिए राज में बढ़ती हुई महंगाई समेत अन्य मुद्दो पर भागपा माले की विधायकों ने जबर्दस्त प्रदर्सन किया बिहार में टॉपो लेंड यानि की सर्वे छेत्र भूमी के मालिकाना हक को अब राज सरकार की तरफ से बनाई गई कमेटी देखेगी विधान सभा में टॉपो लेंड से चुड़े ध्यानाकरसन सुचना पर जवाब देते हुए बिहार के भूमी सुधार मंत्री रामसुरत राज ने इसकी घोसना की है रामसुरत राज ने बताया कि राज सरकार इसके लिए एक कमेटी गठित की है यह कमेटी तै करेगी कि गंगा किनारे टॉपो लेंड का मालिकाना हक किसके पास है दरसल विधानसभा में जेडिव विधायक संजीव सिंग समेथ अन्य सदस्यों की तरफ से टूपो लेंड की समयस्या और इसके मालिकाना हक चैन नहीं होने को लेकर एक के एक ध्यानाकर्शन सुचना दी गई थी सरकार की तरफ से सदन में इस पर जवाब हुआ मंतरी रामसुरत राय ने कहा कि बिहार में और सरविक्षन भूमी के मालिकाना हक होता है सरविक्षन करने के लिए राज सरकार ने एक कमेटी का गटन किया है विधानसभा में कई विधायकों ने एक कमेटी की तरफ से जल्द रिपोर्ट देने की मांग उठाई इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष विजाई कुमार सिन्हा ने भी इस मामले पर चिंता जताई चिंता को देखते वे सरकार ने यहाँ भरोसा दिया कि अगले वित्यव वर्स तक कमेटी की तरब से सर्वे का काम सुरू कर दिया जाएगा पिहार के आठ जीलों के सदर अस्पतालों में सीटी इसकेन सुविधा के सुरूआत हुई वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मादम से स्वास्त मंत्री मंगल पांडे ने सुभारम किया CGHS से भी कम दर पर सीटी इसकेन की सुविधा लोगों को दी जाएगी इस मौके पर मंगल पांडे ने कहा कि अब दूर दराज से आने वाले लोगों को सीटी इसकेन के लिए मेडिकल कॉलेजों का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा लोगों की परिसानियों को देखते वे स्वास्त विभाग ने राज के सभी मेडिकल कॉलेजों में यहाँ सेवा बहाल कराई है सदर अस्पताल नालंदा, समस्तिपूर, भागलपूर, मुंगेर, मधुपनी, भोजपूर, रोहतास और जननायक करपूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल मधेपूरा में यहाँ सुविधा बहाल की गई है साथिर राज के सदर अस्पताल में भी मुफ्त डायलिसिस योजना एमंग डिजिटल एक्स्रेक की भी सुविधा देने की कारवाई सुरू कर दी गई है 31 मार्च से सभी अस्पतालों में लोगों को यहाँ सुविधा मिलने लगेगी स्वास मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि सिटी इसकेन की सुविधा CGHS दर से भी कम पर दी जाएगी तो आज के सुर्कियों में बस इतना है बिहार से जुड़ी कबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिष्टतारों में सेयर जरूर करें धन्यवाद